बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। <clears throat> दोस्तों आज हम इस लेक्चर में डिस्कस करने जा रहे हैं सेक्शन सेवन को। इससे पहले हमने इस इलीगल dispossession एक्ट के बहुत सारे लेक्चर्स को डिस्कस किया है। उस सीरीज़ की पूरी सीरीज़ पूरी प्ले लिस्ट की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट से भी हमने डिफरेंस को देखा, तो चेक कर लीजिएगा पिछले लेक्चर्स को। आज हम सेक्शन सेवन पे बात करेंगे जो कि बात करता है eviction and recovery as an interim relief. Eviction का मतलब होता है किसी बंदे को घर से घसीट कर बाहर निकाल देना, यानी घर से निकाल देना। और रिकवरी का पता होगा as an interim relief. Interim यानी टेम्पररी रिलीफ। अभी तक केस जो है फाइनल डिसाइड नहीं हुआ, लेकिन कोर्ट समझती है कि इस बंदे को ये प्रॉपर्टी मिलनी चाहिए, तो फॉर अ टाइम बीइंग यानी टेम्पररीली interim relief देगी। कंप्लेनेंट जिसने केस फाइल किया था वो एप्लीकेशन देगा for the recovery of property, किसको? कोर्ट ऑफ सेशंस को, और कहेगा सर देखें prima facie I am lawful possessor. Prima facie यानी देखें आप दिख रहा है कि I am lawful possessor. अब कोर्ट भी देखती है, कोर्ट ऑफ सेशंस चेक करती है, देखती है कि हाँ यार prima facie at first instance वाकई में यही बंदा पजेसर लग रहा है, यही लॉफुल ओनर जो है वो लग रहा है, क्योंकि सबूतों से ये चीज़ पता चल रही है। लेकिन अभी तक केस पूरा डिसाइड नहीं हुआ, यानी ड्यूरिंग ट्रायल अभी केस चल रहा है, ट्रायल चल रहा है, लेकिन कोर्ट को लगता है on the behalf of evidences provided from the both sides, तो फिर कोर्ट जो है वो interim relief दे सकती है, यानी कह सकती है कि भाई इस बंदे को टेम्पररीली प्रॉपर्टी दो, इस बंदे को बैठने दो इस प्रॉपर्टी में, हाँ जब फाइनल डिसीजन आएगा फिर जो होगा देख लेंगे, तब तक इसको दो। तो कोर्ट सेटिस्फाई है कि हाँ इसको प्रॉपर्टी दी जाए, क्योंकि प्राइमा फेशा लग रहा है कि he is a lawful possessor और ये सारी मामला ड्यूरिंग ट्रायल हो रहा है, तो डायरेक्ट करेगी हिम। हिम कौन सा? वो बंदा जिसने इसको इलीगली डिस्पोजेज किया था, उस बंदे को डायरेक्ट करेगी कि आप निकलो, एविक्ट हो यहाँ से, और इस बंदे को रिकवरी दो उस प्रॉपर्टी की as an interim relief possession दो। और अगर वो बंदा यानी हिम जिसको मैंने कहा है, अगर वो बंदा नहीं निकलता, if fails to get out of the property, तो फिर कोर्ट अथोराइज करेगी पुलिस को कि जो नेसेसरी फोर्स आप यूज़ कर सकते हो करो और इस बंदे को निकालो और इस बंदे को इस प्रॉपर्टी जो है प्रॉपर्टी दे दो एज एन interim relief. तो this is section seven dear friends. Thank you, खुदा हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।